देश की पहली Bullet Train मुंबई से Ahemdabad 508 किलोमीटर का ये प्रोजेक्ट Bullet Train जिसका सपना पूरे देशवासी देख रहे हैं। ये भी सवाल कि ये कब पूरा होगा, लेकिन उसकी हकीकत जानने के लिए हम गुजरात में मौजूद हैं, गुजरात के नवसारी ज़िले में मौजूद हैं। जिस जगह मैं खड़ा हूँ ये वही प्लेटफॉर्म है जिसके ऊपर से Bullet Train दौड़ेगी। जी हाँ, ये वो प्लेटफॉर्म है, मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये सिविल कंस्ट्रक्शन इतना तो पूरा हो गया है कि कम से कम पहली झलक किस तरीके से Bullet Train का काम हो रहा है वो तस्वीरें आप देख पाएंगे, क्योंकि ये वो प्लेटफॉर्म है जहां पर Bullet Train के लिए ट्रैक बिछाया जाएगा और ये वो भारी भरकम मशीनें हैं, वो तकनीक है जिसके जरिए कंस्ट्रक्शन फिलहाल गुजरात में हो रहा है। बड़ी दिलचस्प बात यह है कि जो सिविल कंस्ट्रक्शन है, यानी कि खंबे लगाना हो Bullet Train के लिए, जो भी सिविल कंस्ट्रक्शन का हिस्सा है वो गुजरात हिस्से में बहुत तेज़ी से हो रहा है। उसके पीछे वजह यह है कि गुजरात में भूमि अधिग्रहण, लैंड एक्विजिशन लगभग सौ फीसदी हो गया है और उसी का नतीजा है कि चूंकि लैंड एक्विजिशन हो गया है तो अब तेज़ी से काम सिविल कंस्ट्रक्शन हो रहा है। और उसकी एक तस्वीर आपको दिखाऊं तो आप जो सामने ये कंस्ट्रक्शन आप देख रहे हैं ये Bullet Train का कंस्ट्रक्शन है। ये जो सामने की तरफ आप खंबे देख रहे हैं, इन्हीं खंभों के ऊपर, जिनको पिलर बोलिए आप या पियर बोलिए, टेक्निकल भाषा में इनको पियर बोला जाता है, लेकिन सरल भाषा में आप समझे तो ये वो कंक्रीट के पिलर हैं, ये वो खंबे हैं कंक्रीट के जिनके ऊपर से Bullet Train गुजरेगी। ज़मीन से ऊपर तकरीबन ये 10 से 12 मीटर ऊंचे ये एलिवेटेड कॉरिडोर बनाया जाएगा जिसके ऊपर से ये Bullet Train यहाँ पर गुजरेगी। और ये जो आप दाईं तरफ देख रहे हैं ये दरअसल Ahemdabad की तरफ का रास्ता है, ये Ahemdabad को जाता है और बाईं तरफ मुंबई का रास्ता है। भारत में पहली बार ऐसी तकनीक का इस्तेमाल हो रहा है जो पूरे कंस्ट्रक्शन को बहुत तेज़ी से उसको पूरा करेगी। और उसकी आप तस्वीर देखें तो ये देखिए कि ये तकरीबन 1000 मैट्रिक टन का ये गार्डर है जिसको इस तरीके से उठाया गया है और इस मशीन के ज़रिए इसको आगे लेकर के जाया जाएगा। जहां आप देख रहे हैं कि खंबे बने हुए हैं जिनको पियर बोलते हैं, इसके ऊपर ले जाने के लिए ये पूरी कवायद की जाएगी। और ये जो बड़ी बड़ी मशीनें आप देख रहे हैं इसको straddle, straddle carrier कहते हैं। Straddle carrier के जरिए इस गार्डर को एक हज़ार ग्यारह सौ मैट्रिक टन के लगभग इसका वजन है, इतनी भारी भरकम गार्डर को उठा करके ऊपर पहुंचाया जाएगा। और वहां पर आप वो जो ट्रक की तरीके से आप जो एक मशीन ऊपर देख रहे हैं जिसमें करीब ढाई सौ पहिए लगे हुए हैं, ये एकदम ट्रक के साइज़ के बड़े-बड़े पहिए यहाँ पर लगाए गए हैं। इन पहियों के ऊपर जो मशीन लगी है जिसको गार्डर लॉन्चर बोलते हैं, उसके ऊपर ये भारी भरकम गार्डर रखा जाएगा और फिर वो लॉन्चर आगे आएगा और वहाँ पर लॉन्चर के ज़रिए आप देखेंगे कि ये जब मशीन आगे बढ़ेगी तो लॉन्चर उससे आगे यानी कि अगले खंबे पर वो गार्डर पहुंचाएगा। और आप देखेंगे तो इसमें ये जो तकनीक है यानी कि Straddle Carrier के जरिए गार्डर को लिफ्ट करना और फिर ये पूरी कंस्ट्रक्शन को फास्ट ट्रैक करना, ये जो तकनीक है ये पूरे दुनिया में केवल चार या पाँच कंट्रीज़ में ही इस तकनीक को अपनाया जाता है। पूरी दुनिया में इस तरीके से कंस्ट्रक्शन को तेज़ करना और इस तकनीक को अपनाना केवल चार या पाँच मुल्क ही करते हैं, जिसमें Spain, Italy, China, South Korea जैसे मुल्क शामिल हैं। और अब भारत में भी इस तकनीक के जरिए पूरे कंस्ट्रक्शन को तेज यानी कि फास्ट ट्रैक किया जा रहा है। इसका फ़ायदा ये है कि जो पूरा कंस्ट्रक्शन का जो प्रोसेस है वो प्रक्रिया काफ़ी तेज़ हो जाएगी। और आप देखें तो उसी का नतीजा है कि जिधर तक आप निगाह ये आपकी जा रही है, ये bullet train के यहाँ पर पियर यानी कि वो खंबे यहाँ पर बना लिए गए हैं और इन्हीं के ऊपर से ट्रैक बिछा करके bullet train दौड़ाई जाएगी। पर जापान के एम्बेसडर भी भारत आए हुए हैं ये देखने के लिए कि कंस्ट्रक्शन कितना हो पाया है, कंस्ट्रक्शन कितना आगे बढ़ पाया है, तो उसको देखने के लिए जापान के एम्बेसडर भी भारत आए हैं। और उनके साथ में ही bullet train एमडी यानी कि सतीश अग्निहोत्री ये भी पूरा प्रोजेक्ट का कंस्ट्रक्शन स्टेटस अपडेट देख रहे हैं। एक छोटा सा सवाल सर, सिर्फ ये समझा समझना चाहूँगा कि अभी कंस्ट्रक्शन स्टेटस कितना क्या पहुँचा है, और सबसे बड़ी बात कि चूँकि अब जापानीज़ एम्बेसडर भी भारत में लगातार वो स्टेटस रिपोर्ट देख रहे हैं कि कितना काम हुआ है, कितना होना बाकी है, तो उनको कितना आप आशान्वित कर पाएंगे कि हम एक नए डेडलाइन को पूरा कर पाएंगे?
देखिए, अभी जापान के प्रधानमंत्री जी भारत आए थे, तो हमारे प्रधानमंत्री जी ने एक चीज़ कही थी कि भारत और जापान दोनों देश मिल के एक प्रोजेक्ट के लिए एक टीम बन के काम कर रहे हैं।
जी। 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 जी।
दूसरी चीज़ जापान के प्रधानमंत्री जी ने कहा था कि he cannot wait for the day when the Japanese Shinkansen is run on the Indian soil.
हम्म। hmm.
तो with these guidelines are the instructions from the top of the two countries, we are putting our all efforts to progress इस projects as fast as possible.
hmm. Okay.
और मैं जैसा आप देख रहे हैं, आप दोनों तरफ देखेंगे ये पियर्स खड़े हो चुके हैं और पेंडेमिक वगैरह सबके होते हुए भी अभी हमने दिसंबर में चार किलोमीटर से ज़्यादा पियर किए, फिर जनवरी में छः किलोमीटर से ज़्यादा किए, फरवरी में साढ़े नौ किलोमीटर किया, मार्च में हमने बारह किलोमीटर से ज़्यादा किया।
बिल्कुल सर। हम्म। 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 हम्म।
तो हर महीने प्रोग्रेस बढ़ती जा रही है।
हम्म।
गुजरात में हमारे पास 99% लैंड है, तो काम में गुजरात में किसी तरह की कोई रुकावट नहीं है।
जी। ओके, तो 2027 में एटलीस्ट ये है कि एक सेक्शन या एक बड़े लक्ष्य को आप हासिल कर पाएंगे।
ये हमारे रेल मंत्री जी ने हम लोगों के लिए ये, ये एक टारगेट हमको दिया है और उनकी 24 into seven की मॉनिटरिंग है direct with me, direct, nobody in between.
जी।
He talks to me, he takes the position and if you have any problem he sorts it out. तो हमारे रेल मंत्री जी ने ये आदेश दिया है, तो हम अपना पूरा प्रयत्न कर रहे हैं कि 2027 का हम टारगेट अचीव करें और इसके लिए His Excellency Ambassador of Japan is with us. He took time to come to the site and spend whole day. So you can imagine that how much importance is being attached by the government of Japan.
Exactly, sir.
So as our Prime Minister has said, this is the flagship project between the two countries mm. and for the people of the two countries. So with the all technical support and financial support from Japan, हम, हम जो रेल मंत्री जी ने हम लोगों के लिए टारगेट निर्धारित किया उस पर काम करने का पूरा प्रयत्न कर रहे हैं।
They are going to quite a hectic day, but, uh, you have been taking, uh, the ground, uh, uh, reality that how far the construction has been completed. How excited you are, how sat-, uh, satisfied you are that, uh, with the current pace of construction, you believe so that this new target 2027 could be achieved?
Mm-hmm. Yes, I, I, uh, think, uh, I, I believe that is, uh, very possible. And, uh, today's visit was, uh, uh, rare to find experience for me and very interesting as well as, uh, informative. So, uh, uh, that visit was quite, uh, useful for me, and I appreciate all the arrangement made by the colleagues here.
And really thanks for talking to us. तो bullet train प्रोजेक्ट में बहुत लोगों का योगदान है। देश के अलग-अलग हिस्सों से यहाँ पे जो वर्कर्स आए हैं, जो लोग आए हैं, इंजीनियर आए हैं, वो bullet train प्रोजेक्ट को पूरा करने में अपनी तरफ से सहयोग कर रहे हैं। और ऐसे ही एक साथी हमारे साथ हैं, नीरज जी, जो यहाँ पर सेफ्टी में पूरा अपना यहाँ पे ध्यान देते हैं कि किसी भी तरीके से वर्कर को सेफ्टी में कोई दिक्कत ना आए, पूरे सुरक्षा के जितने भी नियम हैं उनका पालन हो। नीरज जी, कहाँ से आप?
जी सर, मैं यूपी बलिया से हूँ।
तो बलिया से आप ये, आपने यहाँ कब ज्वाइन किया?
जी, December 18 तारीख को मैं इधर ज्वाइन किया।
अच्छा, और आपके मन में क्या भाव है, क्योंकि ये bullet train देश की पहली bullet train है, तो इस, आपको जब मौका मिला कि यहाँ पर आप आएँगे, काम करेंगे, तो आपके मन में पहला भाव क्या है, पहला विचार क्या है?
देखिए, ऐसे मन में तो बहुत खुशी होती है कि भारत का पहला प्रोजेक्ट में हमको काम करने का मौका मिला है और ये गर्व भी होता है कि मतलब कहने में भी ये रहेगा कि मैंने जो है उसमें काम किया था, जो पहला bullet train का वर्क जो चला था मुंबई से Ahmedabad, उसमें मैं काम किया था।
हम्म, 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 जी।
बहुत ही मतलब एक गर्व का बात है, बहुत अच्छा लगता है।
सेफ्टी के लिए, सुरक्षा के लिए, चूँकि आपकी जिम्मेदारी है सुरक्षा के लोग यहाँ पर पूरा पालन करें, उसके लिए क्या-क्या देखते हैं आप, कैसे क्या उनको समझाते हैं लोगों को?
जी सर। सर जैसे कि देखिए, इसमें जो है कि इसमें बहुत सारी हर, हर जगह का सर जनरल वर्क का भी कुछ सेफ्टी होता है, हाइट वर्क का भी कुछ सेफ्टी होता है।
हम्म,
उसमें हमको हर चीज़ ध्यान देना होता है। अगर हम हाइट पे काम कर रहे हैं तो उसमें प्रॉपर सबसे पहले हैंड रेलिंग, उसके बाद सेफ्टी बेल्ट, हेलमेट, ये सब जूते वगैरह होना एकदम ज़रूरी है।
हम्म, हम्म,
और बेल्ट को ऐसा बस पहन के नहीं रखने का है सर, उसको हैंगरिंग करना पड़ता है, ताकि अगर हमें गलती से भी अगर कुछ अगर गिरने का कोई चांसेस हुआ तो अगर हैंगर किया हुआ अगर रहेगा तो मैं बच सकूँ।
हम्म, हम्म, बच सकेंगे।
जी सर।
जाहिर बात है, जब आप देश के एक ऐतिहासिक प्रोजेक्ट में काम करते हैं तो वो खुशी आपको इस तरीके से ज़रूर चेहरे पे देखने को मिलती है।
जी सर।